अमेरिकी सेंट्रल बैंक अमेरिका में महंगाई को नियंत्रण करने के लिए लगातार कर्ज महंगा कर रहा है। कर्ज महंगा करने के पीछे जो मंशा है वो है मांग को तोड़ने की, लेकिन अमेरिका से लगातार इस तरह के आंकड़े आ रहे हैं जो संकेत दे रहे हैं कि वहाँ मांग बढ़ती जा रही है, टूट नहीं रही है। जनवरी के दौरान अमेरिका में कंज्यूमर स्पेंडिंग दो साल के ऊपरी स्तर पर पहुंच गई। कंज्यूमर स्पेंडिंग में हुई इस बढ़ोतरी से आशंका बढ़ गई है कि आने वाले दिनों में सेंट्रल बैंक और सख्त हो जाएगा और ज़्यादा तेज़ी के साथ ब्याज दरों को बढ़ाएगा। इसी आशंका की वजह से अमेरिकी डॉलर में तेजी देखी गई, जो सात हफ्ते के ऊपरी स्तर पर पहुंच गया। डॉलर चमका तो फीकी पड़ गई चमक कच्चे तेल की, गोल्ड की और चांदी की। सर, अमेरिका में ब्याज दरों को लेकर अब कैसा परिदृश्य बनता दिख रहा है?
अगर आप अमेरिका के दस साल के यूएस ट्रेजरी बॉन्ड यील्ड को देखें तो चार फीसदी के करीब करीब पहुंच दिखाई दे रही है। 3.96 परसेंट पिछले हफ्ते में थी और ये इस बात का संकेत है कि बाजार में मान रहा है कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी का दौर लंबा चलेगा। जो मैक्रो आंकड़े आ रहे हैं, चाहे लोगों की खपत के हों या महंगाई के हों, वो इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि महंगाई होने के बावजूद, ब्याज दरें महंगी होने के बावजूद ना तो खपत में गिरावट आ रही है, ना आर्थिक विकास दर में उतनी तेजी से से कमी हुई है जिसकी जिस जिसकी जिस लक्ष्य से ब्याज दरों में बढ़ोतरी की गई थी। तो अब बाजार अपने आप को फिर रीसेट कर रहा है। दिसंबर तक वित्तीय बाजार ये मान रहे थे कि ब्याज दरों में बढ़ोतरी का दौर खत्म हो चुका है, लेकिन अब बॉन्ड यील्ड्स को अगर आप देखें संकेत के तौर पर और बॉन्ड यील्ड्स भारत में भी देखें, दोनों जगह देखें, तो उनमें ये बढ़ोतरी इस बात का इशारा कर रही है कि आने वाले समय में फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में और ज़्यादा बढ़ोतरी करेगा और इसी का असर हमें डॉलर इंडेक्स की मजबूती के तौर पर दिखाई दे रहा है, जो बात शुभम ने आपको बताई। और जब भी ब्याज दरें बढ़ने की संभावना दिखाई देती है, कमोडिटी मार्केट में एक गिरावट आती है और इससे दो तीन बड़े संकेत यहाँ से बनते निकल रहे हैं। एक तरफ तो युद्ध की आशंका या दबाव बना हुआ है, लेकिन आ, दुनिया के बाकी बैंकर्स भी ये कह रहे हैं, जैसे यूरोपियन सेंट्रल बैंक के चेयरमैन का बयान आज सब जगह प्रकाशित हुआ कि जब तक <clears throat> महंगाई को दो फीसदी तक नहीं ले आएंगे तब तक नहीं रुकेंगे। उनका ये भी कहना था कि अगर सरकारों की फिस्कल पॉलिसी, टैक्सेशन पॉलिसी महंगाई कम करने में मददगार साबित नहीं होती, ध्यान दीजिएगा इस इसमें इशारा भारत की तरफ भी है कि अगर सरकारें अपने टैक्स कम नहीं करती और उन टैक्स की कमी से महंगाई कम नहीं होती तो बैंकरों को और लंबे समय तक सख्ती करनी पड़ेगी, यानी केंद्रीय बैंकों को ब्याज दरें और ज़्यादा समय तक ऊंची रखनी होगी। पूरा रसायन ही ब्याज दरों को लेकर बदलता दिखाई दे रहा है। दुनिया के बैंक शुभम और ज़्यादा हॉकिश हो रहे हैं और ज़्यादा आक्रामक हो रहे हैं महंगाई को लेकर कि उनको दिखता है कि सरकारें अपने कारणों से टैक्स में कमी करके महंगाई कम करने की की कोशिशों में सफल होती नहीं दिखाई दे रही हैं।
ओके श्योर।